Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. Yuvraj batch चल रहा है, आप सबके साथ बैठे हैं युवराज खंडेलवाल और आइए स्टार्ट करते हैं आज हमारा चैप्टर जिसका नाम है, क्या नाम है युवराज भाई?
Understanding computer.
Understanding computer. Computer के अंडरस्टैंडिंग तो हमने डेवलप कर ली है, इसके पहले भी कंप्यूटर के तीन चार वीडियोस आपने देख लिए हैं, बट आइए ये थोड़ा सा रिवीजन आपको मिलेगा यहाँ पे। तो देर ना करते हुए दोस्तों चलते हैं इंट्रोडक्शन ऑफ कंप्यूटर की तरफ, देखते हैं प्यारे प्यारे क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है, आंसर को देखे बिना अपने मन में सोचिए व्हाट इज कंप्यूटर. तो कभी युवराज आप ही बताओ अपने दोस्तों को कंप्यूटर क्या होता है,
Computer is an electronic device.
या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस। बट पिछली क्लास में आपने बोला था electronic machine, electronic Machine.
Machine.
तो कंप्यूटर जो होता है इलेक्ट्रॉनिक मशीन होता है, और ये क्या करता है भाई, क्या करता है ये?
Process after input and give and give output.
ओ, जो इनपुट को प्रोसेस करता है and gives us Output. बिल्कुल सही बात है कि जो कंप्यूटर होता है वो इनपुट को प्रोसेस करके हमें क्या देता है, आउटपुट प्रोड्यूस करता है।
Output.
और you can say computer is a electronic machine that can perform, that can perform mathematical calculations and all type of calculations, है ना, जो कि कैलकुलेशन को बहुत फास्ट कंप्लीट करता है। ओके, अब उस कैलकुलेशन के अंदर बच्चों ये नहीं कि आपके गणित के सम सॉल्व हो जाएँगे, उस कैलकुलेशन के अंदर बहुत सारी कैलकुलेशन हो सकती हैं, बहुत सारा काम हो सकता है, बहुत सारा टास्क हो सकता है, वो गिनती कर सकता है। ओके, वो आपके संदेश को यानी कि मैसेज को एक स्थान से दूसरे स्थान तक, one place to another place भेज सकता भाई साहब। So what is computer? Computer is an electronic device, electronic machine that take input from user. भाई इनपुट देगा कौन? हम देंगे ना, और हम कौन हैं? यूजर हैं। That take input from user and after process return result to the user. और इनपुट को प्रोसेस करने के बाद क्या देता है? रिजल्ट देता है। किसको देता है? यूजर को।
User को
आइए बात करते हैं the uses of the computer. तो भाई दुनिया का मेरे ख्याल से आज के टाइम में एक कोई ऐसा फील्ड नहीं है जहां पर कंप्यूटर का यूज ना हो। मुझे आप एक फील्ड बता दो जहां पर कंप्यूटर का यूज नहीं हो रहा है, बताओ। हर जगह, हॉस्पिटल में जाओ कंप्यूटर मिलेगा, बिजनेस एरिया में जाओ कंप्यूटर मिलेगा, शॉपिंग मॉल में जाओ कंप्यूटर मिलेगा, एयरपोर्ट पे जाओ कंप्यूटर मिलेगा, और रेलवे स्टेशन पे जाओ कंप्यूटर मिलेगा, इवन रोड पे जाओ तो टोल प्लाजा पे भी कंप्यूटर होता है, आसमान में जाओ तो एरोप्लेन के अंदर भी कंप्यूटर मिलेगा, शिप्स के अंदर जाओ तो पानी के अंदर भी कंप्यूटर मिलेगा। मतलब आजकल ऐसी कोई जगह नहीं है जहां पर कंप्यूटर ना हो। आई थिंक बस इंसान के शरीर के अंदर ही कंप्यूटर नहीं बचा, क्योंकि वहां पर तो ब्रेन बैठा हुआ है। कौन बैठा है? ब्रेन। तो जहां पर ब्रेन बैठा है, क्योंकि ब्रेन तो खुद कंप्यूटर को ही, कंप्यूटर का ही डैडी है ब्रेन। भाई ब्रेन से बड़ा कंप्यूटर कौन होगा? कोई नहीं है। ओके, एंड ब्रेन जो मैं कहूँगा एक्चुअली ये नेचुरल कंप्यूटर जो गॉड ने बनाया है। ओके, बाकी कंप्यूटर क्या है? मैन मेड। बाकी कंप्यूटर क्या है?
Man made.
तो दुनिया का सबसे बड़ा कंप्यूटर किसे मानते हैं आप? ब्रेन को, क्योंकि ब्रेन के अंदर सारी इंफॉर्मेशन स्टोर है। सुबह से उठना, वॉशरूम जाना, खाना पीना, स्कूल जाना, आके पढ़ाई करना, इस सब के लिए क्या है, ब्रेन के अंदर आपकी सारी इंफॉर्मेशन स्टोर है। आपका नाम, आपके मम्मी डैडी का नाम, इवन आपकी क्लास के चैप्टर्स तक याद हैं आपको, आपकी पिछली क्लासेस की भी चैप्टर्स याद हैं। मतलब ब्रेन के अंदर तो मेमोरी भी अनलिमिटेड, वो भी बिना माइक्रो कार्ड, बिना चिप लगाए, बिना कोई एक्सटर्नल डिवाइस लगाए। तो बच्चों है ना कमाल की बात, बिल्कुल। आइए, तो computer आज use at most every field in our life. Okay, for example business, bank, railway, army, medical, science and research, इन सब में कंप्यूटर हमारा इस्तेमाल होता है। अब बात करते हैं write the name of the different part of computer. तो पार्ट ऑफ कंप्यूटर जानते हैं आप yuvraj कितने होते हैं, कौन कौन से होते हैं? बहुत सारे होते हैं। पहला, कंप्यूटर का ब्रेन किसे कहा जाता है?
CPU
CPU को। बिल्कुल सही बात है, ये सबसे इंपॉर्टेंट प्रोसेस यूनिट है जिसको बोलते हैं सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। उसके बाद कीबोर्ड, कीबोर्ड इनपुट है आउटपुट है?
आउटपुट
बिल्कुल गलत। कीबोर्ड जो होती है इनपुट डिवाइस होती है, यहाँ से आप इनपुट करते हैं, कीबोर्ड में आउटपुट नहीं आता। देखिए आप डेटा डालते हैं ना कीबोर्ड में, तो कीबोर्ड से तो आप देते हैं जानकारी, लेते थोड़ा ना है। कीबोर्ड आपको जानकारी देता कहाँ है, लेता कहाँ है? कीबोर्ड आपको जानकारी देता है कि लेता है?
लेता है।
लेता है, यस। तो कीबोर्ड आपसे जानकारी माँगता है, फिर आप उसमें एंट्री करते हैं, यस और नो। तो कीबोर्ड कैसी डिवाइस है? इनपुट। माउस भी कैसी डिवाइस है?
Input output
इनपुट। ओके, मॉनिटर क्या है? आउटपुट। मॉनिटर आपको दिखाता है, पिक्चर दिखाता है, मैसेज दिखाता है, आउटपुट है। स्पीकर क्या है?
speaker output
आउटपुट है। ओके, यूपीएस जो है भाई, ये तो कंप्यूटर लाइट गोल हो जाए तो उस सप्लाई को कंटेन बनाए रखने के लिए होता है कि भाई लाइट गोल हो जाए तो एकदम से हमारा सिस्टम बंद ना हो जाए। ओके, प्रिंटर क्या है? Output.
output
Pen drive, pen drive क्या भाई?
hard disk
पेन ड्राइव जो होती है इनपुट आउटपुट दोनों है, इनपुट आउटपुट दोनों है।
दोनों hard disk
आप इसमें इनपुट ले भी सकते हैं और आउटपुट भी ले सकते हैं, वही हार्ड डिस्क ही हो गई एक तरीके से। सीडी, सीडी मतलब कॉम्पैक्ट डिस्क, पहले लगती थी, आजकल लगना बंद हो गई। ओके, एंड डीवीडी, सीडी से बड़ी ज़्यादा मेमोरी होती रही है। डीवीडी का पूरा नाम डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क, इंपॉर्टेंट। चलिए, तो ये तो हो गई जनाब, बात हो गई। आइए देखते हैं कुछ devices. Write the name of the input devices with their diagram. चलिए, तो देखिए पहली डिवाइस क्या है? इनपुट डिवाइस कीबोर्ड है। कीबोर्ड का काम क्या है? टाइपिंग, और ये डायग्राम है।
typing
माउस का काम क्या है? पॉइंट करना।
pointing
ओके, माउंट का काम पॉइंटिंग करना या डिसीजन लेना। क्या लेना?
scissor
हाँ, डिसीजन टेकिंग। तो डिसीजन टेकिंग, जैसे आप किसी बार पे जाते हैं तो आप करते हैं क्या? राइट क्लिक करते हैं। तो राइट क्लिक करते हैं तो पहले क्या था? ओपन। क्या आता है?
open
ओपन। तो ओपन करके आप डिसीजन ले सकते हैं। जैसे देख लीजिए मैं किसी बार पे जा रहा हूँ, ये मैं गया इस पे पीडीएफ पे, ये मैंने राइट क्लिक किया, देखिए सबसे ऊपर क्या आ गया? ओपन। और अगर आप लेफ्ट क्लिक करेंगे तो डिसीजन ले लेगा। किस चीज़ का डिसीजन लेगा? उसको ओपन करने का। किस चीज़ का? ओपन करने का। ओके भाई, ये तो मज़ेदार चीज़ है, ये तो आप जानते ही होंगे। क्या होती है? जॉयस्टिक। क्या होती है?
जो है
जॉयस्टिक। इसका काम क्या होता है? Playing game. Okay yuvraj, आपको पते की बात बताऊं, मेरे पास एक जॉयस्टिक भी रखी हुई है और मैं आपको किसी दिन वो दिखाने वाला हूँ जॉयस्टिक, उससे आपको बहुत मजा आएगा। ओके, ये क्या बॉल है? ट्रैक बॉल है। क्या है ये?
Pokemon खेलते
ट्रैक बॉल जी हाँ ये सबसे पहला जो वीडियो गेम आया था आई थिंक वो ट्रैक बॉल वाला था। समझ गए ना, मैंने नाइनटीन नाइन्टीज़ में ट्रैक बॉल वाला वीडियो गेम खेला था। मतलब उस समय हम लोग के लिए ये बहुत मज़ेदार चीज़ था बट आजकल तुम लोग इसको खेलोगे तो बोर हो जाओगे, क्योंकि आजकल तो बहुत अच्छे अच्छे गेम आ गए हैं। बट ये बहुत ट्रैक बॉल जो था, बहुत सिंपल गेम था, बहुत ही सिंपल टाइप का गेम। समझ गए ना? जैसे आपने देखा, अरे भाई जैसे एक, एक कुछ चलने का होता था, कैरेक्टर होता था, वो चलता रहता था, उसको चलाना होता था और बॉल को इधर राइट मोड़ो तो राइट चला जाता था, लेफ्ट मोड़ो तो लेफ्ट चला जाता था बस, और दबा दो तो जंप कर देता था। तो मतलब आप तीन ही चीज़ कर सकते थे, राइट, लेफ्ट और जंप। ओके, तो इतना सा गेम में लोग खुश हो जाते थे बच्चे, क्योंकि उस समय टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस नहीं थी, तो यही उनके लिए बहुत बड़ी चीज़ थी। भाई साहब स्कैनर, इन स्कैनर क्या है? आउटपुट डिवाइस। स्कैनर क्या है?
Output
sorry input device. Scanner क्या है? इनपुट। इनपुट डिवाइस है क्योंकि आप इसमें डॉक्यूमेंट रखते हैं तो इनपुट रखते हैं, फिर इसको दबा देते हैं। जैसे ये आप, हाँ प्रिंटर भी, प्रिंटर मगर आउटपुट है, स्कैनर इनपुट होता है।
प्रिंटर में भी होता है।
ओके, स्कैनिंग है ना, जैसे ये देखिए स्कैनर रखा हुआ है मेरे पास, इसके अंदर मैं डॉक्यूमेंट दबा दूंगा और वो स्कैन कर लेगा, कर लेगा कि नहीं करेगा। इसके बाद web camera, okay web camera क्या करता है? रिकॉर्ड करता है। क्या करता है?
रिकॉर्ड
रिकॉर्ड करता है। अब मैंने भाई माइक्रोफोन लगा रखा है, क्या है माइक्रोफोन? क्या है ये?
माइक्रोफोन
माइक्रोफोन। माइक का पूरा नाम होता है माइक्रोफोन। क्या नाम होता है?
माइक्रो
माइक्रोफोन। तो ये भी क्या कर रहा है? मेरे साउंड को रिकॉर्ड कर रहा है, कर रहा है ना। और ये क्या भाई? लाइट पेन। हाँ ये ड्राइंग के लिए यूज़ हो रहा है। ये कौन सा पेन है? लाइट पेन है। कौन सा पेन है ये?
ये
हम्म, तो ये लाइट पेन है। क्लियर हो गया? आई बात समझ में ना? तो ये हो गई भाई साहब आपके पास ये सारी की सारी क्या हो गई? इनपुट डिवाइस। कौन सी डिवाइस हो गई? इनपुट। अब आइए आउटपुट डिवाइस के बारे में बात करते हैं। Write the name of the output devices with their diagram. Output devices में सबसे पहले मॉनिटर है।
मॉनिटर
मॉनिटर का काम क्या होता है? डिस्प्ले करना। क्या करना? डिस्प्ले करना। फिर उसके बाद प्रिंटर। प्रिंटर का काम क्या होता है? प्रिंटिंग करना। प्रिंटर का काम क्या है? प्रिंटिंग करना। ये प्रिंटिंग करके देता है। प्रोजेक्टर, ये तो जानते हो डिस्प्ले करता है। प्लॉटर, अच्छा प्लॉटर का यूज़ आपने देखा नहीं होगा। प्लॉटर जो है पहले इस्तेमाल होता था प्लॉटर, और अभी भी होता है। बड़े बड़े जो प्रेस होते हैं ना, वहाँ भी प्लॉटर इस्तेमाल होता है। ये प्रिंट करता है। देखो तुम देखो ध्यान से इसको थोड़ा सा देख लो तो तुम्हें समझ में आ जाएगा। एक प्रेस, प्रेस मतलब जहाँ पर पेपर छपता है, जहाँ पर पेपर छपता है। ये देखो ये एक्सेल है, इस एक्सेल के ऊपर एक बड़ा सा पेपर का रोल लपेटा हुआ दिख रहा है।
हाँ।
ये बड़ा सा पेपर का रोल, ये घूमता जाता है और ये पेपर पीछे से चढ़ करके यहाँ पे एक नया एक्सेल है छपा हुआ है और इसके ऊपर छपाई होती जाती है और पीछे से पेपर जो है दिख नहीं रहा अपन को इसका पीछे का काम, और पीछे से पेपर गिरता जाता है। तो इस पूरी की पूरी मशीन को हम क्या बोलते हैं? प्लॉटर। क्या बोलते हैं इसको?
प्लॉटर
बोलो समझ में आया कि नहीं आया? आ गया ना, प्लॉटर है। भाई साहब ये तो जानते होगे ना, स्पीकर क्या होते हैं ये? स्पीकर क्या करता है? ऑडियो देता है। क्या देता है? ऑडियो। आउटपुट है। क्या है ये?
आउटपुट
आउटपुट। समझ में आया ना? अगला है हेडफोन। हेडफोन क्या देता है? लिसनिंग वॉइस। आप इसमें से आवाज़ सुन सकते हो। इसके बाद स्मार्ट बोर्ड क्या है भाई? डिस्प्ले होता है। ओके, डिस्प्ले होता है। ये क्या करता है? दिखाने के लिए और लिखने के लिए, दिखाने के लिए और लिखने के लिए।
लिखने के लिए।
बोलो समझ में आया कि नहीं आया? चलिए आइए।
अब बात करते हैं क्वेश्चंस की, व्हाट इज़ सीपीयू? भाई सीपीयू क्या होता है? CPU brain of computer system, सही बात है।
CPU is the brain of computer.
सीपीयू का फुल फॉर्म हर कोई जानता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, बिल्कुल सही बात है।
Central processing.
आइए जी देखते हैं कुछ कंप्यूटर की how many keys, type of keys in keyboard in the computer. Computer में कितने टाइप की कीज होती है? ओ माय गॉड, देखो कुछ दिख ही नहीं रहा, इतना ज़्यादा ब्लर है, फिर भी हमने बड़ा कर लिया है। आइए देखते हैं। तो कंप्यूटर में देखिए सबसे ऊपर टॉप में जो कीज होती हैं यहाँ पे दी गई हैं कुछ कीज। ओके, मेरे को थोड़ा सा छोटा करना पड़ेगा अपने मार्कर को, नहीं तो ये, हाँ यस।
Indicator.
अब देखिए भाई साहब, इंडिकेटर्स क्या बोलते हैं इनको?
Indicators. Indicate.
इंडिकेटर्स। अगर आप इनको इंडिकेट कर देंगे तो ये बल्ब जल जाएगा। ये देखिए पॉज ब्रेक हो गया, नंबर लॉक, बल्ब जल गया ना, ग्रीन कलर का जल गया ना। तो ये इंडिकेटर कीज होती हैं। तो ये टॉप पे जो कीज होती हैं इसको हम क्या बोलते हैं?
Indicate.
इंडिकेटर कीज। ओके, और इसके बाद ये छोटा सा नंबर पैड दिख रहा है आपको, ये क्या है?
Number pad, number type.
नंबर पैड है, बोले यस। ओके, ये कौन सी की कहलाती है भाई साहब? ये कहलाती है एरो की। ये क्या कहलाती हैं? एरो की। ओके, प्लस माइनस, ये देखिए एरो की कहलाती है। ये देखिए ये है माइनस है, ये प्लस है, अप एंड डाउन है। ओके, एरो की हो गया। ये देखिए भाई साहब ये कुछ की दिख रही हैं, इनको हम क्या बोलते हैं? स्क्रोल।
Scroll.
क्या बोलते हैं इनको?
Scroll.
स्क्रोल में कौन कौन है? होम है। होम मतलब सबसे ऊपर जाने के लिए। कहाँ बैठे? इधर देख रहे हो भाई, होम कहाँ बैठा है? यहाँ है। अब वो बड़े वाले कीबोर्ड में ऐसी होती है, बट छोटा वाला कीबोर्ड है अपने पास, तो ये होम होता है। अगर मैं होम दबा दूंगा सबसे ऊपर पहुंच गया, ये लो भाई। एंड दबा दूंगा तो सबसे नीचे पहुंच गया। ओए मुझे वापस जाना पड़ेगा भाई अपनी जगह पे, तो मैंने होम दबा दिया था, अब मुझे थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। आजा आ, आ, आजा।
यहाँ से
हाँ वहाँ से भी मिला सकता हूँ उसको, क्या बोलते हैं अपन? स्क्रोल।
स्क्रॉल बार
ठीक है, स्क्रोल के भी करके भी ला सकता हूँ मैं। चलिए तो ये हो गया, स्क्रोल से आ गया। पेज अप पेज डाउन से, पेज अप मतलब ऊपर वाला पेज और पेज डाउन मतलब नीचे वाला पेज, इससे भी कर सकता हूँ मैं।
नीचे
ओके, अब इसके बाद ये जो होती हैं दो साथ में, ये वाली जो कीज़ होती है इसको बोलते हैं डिलीट।
क्या
इसमें नीचे वाली जो कीज़ होती है इसको बोलते हैं डिलीट।
डिलीट
ये देखो ये डिलीट बटन है, कौन सी बटन है ये?
डिलीट
डिलीट है, है ना। हाँ, इसके बाद देखो ऊपर ये दिख रहा है कुछ, क्या लिखा है? प्रिंट स्क्रीन। क्या है ये?
प्रिंट।
प्रिंट स्क्रीन। कहाँ बनी हुई है प्रिंट स्क्रीन मेरे पे? ये देखो ये बनी हुई प्रिंट स्क्रीन दिख रही है, ये प्रिंट स्क्रीन। इधर देखो भाई, इधर दिख गई प्रिंट स्क्रीन। अगर मैं यहाँ पे प्रिंट स्क्रीन दबा दूंगा तो ये स्क्रीन जो है कहीं पर जाके प्रिंट कर सकता हूँ मैं। जैसे मैंने ये प्रिंट स्क्रीन दबा दी, आहा, ये मैंने प्रिंट स्क्रीन दबा दी, लो जी मैंने दबा दी प्रिंट स्क्रीन दबा दी, ये मैंने दबा दी है प्रिंट स्क्रीन। क्लियर है? अब देखो यही स्क्रीन जा करके मैं पेंट में प्रिंट कर देता हूँ, है ना। ये मैं स्क्रीन जो है पेंट में मैं प्रिंट कर देता हूँ। ये लो जी, देखा?
ओहो
तो जो आपने प्रिंट स्क्रीन दबाई थी वही कहाँ पर आ गई है? पेंट पे आ चुकी है। तो इसको मैं डिलीट करूँ, मेरा काम हो चुका है, डोंट सेव. चलिए तो प्रिंट स्क्रीन देख लिया आपने, ओके, आपने डिलीट देख लिया। देन भाई साहब आ जाइए, देखिए ये सी टी आर एल का मतलब होता है कंट्रोल। क्या होता है ये?
Control
कंट्रोल की। ये देखिए C T R L control की है, ओके। इसके बाद ये क्या है? इसको मीनू बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको?
menu
भाई ये आजकल के कंप्यूटर से हट चुकी है मीनू, पहले वाले कंप्यूटर में मीनू आती थी, आजकल के कंप्यूटर से हट चुकी है। ये दिख रहा है आपको, इसको बोलते हैं विंडोज़।
Windows
क्या बोलते हैं इसको? विंडोज़। भाई दबा दोगे तो विंडोज़ ऑप्शन खुल जाएगा। ये देखो खुल गया, ओए खुल गया ना, विंडोज़ ऑप्शन खुल गया। ये होती है ऑल्ट। क्या होती है?
alt
ऑल्ट, यस यस, इससे भी काफ़ी सारे फंक्शन परफॉर्म करते हैं अपन लोग, ठीक ना। और भाई साहब ऑल्ट हो गई।
alt पे
ऑल्ट के बाद सबसे बड़े बार को क्या बोलते हैं?
space bar
स्पेस बार। ये इधर भी ऑल्ट है, इधर भी विंडोज़ है, इधर भी कंट्रोल है। ये जो चौड़ा सा होता है इसे बोलते हैं शिफ्ट। क्या बोलते हैं इसे?
shift
शिफ्ट बोलते हैं, समझ गए ना? इसे शिफ्ट बोलते हैं। इसे क्या बोलते हैं? इसे बोलते हैं कैपिटल लॉक। क्या बोलते हैं इसे?
capital lock
Capital lock. जब आपको कैपिटल अक्षर लिखना हो तो इसको दबा दो, जब आपको कैपिटल अक्षर लिखना हो तो इसको दबा दो तो कैपिटल लेटर लिखेगा। अदरवाइज अगर आप नहीं दबाते तो ए तो लिखेगा, कैपिटल ए दबाओगे बट टाइप क्या होगा? स्मॉल ए।
small a small a
क्या टाइप होगा? स्मॉल ए। तो कैपिटल के लिए आपको क्या दबाना पड़ेगा? कैप्स लॉक। क्या दबाना पड़ेगा? Caps lock. ऊपर इसके दिख रही है टैब की, कौन सी की है?
tab
ये देखो टैब डली हुई है, ओके।
इससे क्या होता है?
टैब से स्पेस छोड़ता है। क्या छोड़ता है?
स्पेस
स्पेस। जैसे आप यहाँ पे लिख रहे हो कर्सर और आपको फाइव स्पेस छोड़ के आगे पहुंचाना है तो आप स्पेस दबा दीजिए, सॉरी टैब दबा दीजिए तो आपका आगे पहुँच जाएगा। बोलो समझ में आया कि नहीं है? क्लियर है ना? इसके बाद देखो इतनी सारी दुकान ऊपर लगी, ऊपर तो ऊपर भी एस्केप है, ऊपर भी क्या है?
एस्केप
एस्केप। ऊपर भी क्या है?
एस्केप
एस्केप। ये देखो ना एस्केप, ए एस सी दिख गया? दिखा कि नहीं दिखा? अच्छा इससे क्या होता है? अरे भैया एस्केप का मतलब क्या होता है? बाहर आना। कहाँ आना?
बाहर
हाँ तो अगर किसी चीज़ से बाहर आना हो तो उसके लिए एस्केप आप दबा सकते हो, वो चीज़ आपको फिर मीनू दिखा देगी, समझ गए ना। अभी यहाँ पे कुछ नहीं होगा एस्केप से, बट यदि आप एस्केप दबाओगे, किसी प्रोग्राम के अंदर काम कर रहे होगे, एस्केप दबाओगे तो आप बाहर आ जाओगे। कहाँ जाओगे?
बाहर
बाहर आ जाओगे, वो आपकी थोड़ी सी मदद करेगी। आगे भाई साहब ये है फंक्शन की, ओके, ये कौन सी की है?
फ़ंक्शन फ़ंक्शन
फंक्शन की। अब देखो मैंने एस्केप दबाया था ना, तो मेरे, मेरा क्या हुआ था, मेरा जो मार्कर पेन था ना वो अलग हो गया था। मतलब उसने कहा कि अब सारे फंक्शन अलग कर दो, एस्केप करना तो बाहर आना है। तो मार्कर पेन देखो काम करना बंद कर दिया, कर दिया ना।
नहीं लिखना।
तो मुझे वापस मैंने टैप कर दिया, देखो मार्कर पे, अब देखो काम करेगा ये। ओए भाई अब देखो काम करने लगा ना। और मैंने एस्केप दबा दूं, ये देखो एस्केप, अभी देखो अभी मार्कर पेन क्या है, क्लिक है, है ना, चेक है, क्या है ये, चेक। जैसे ही मैं एस्केप दबाऊंगा ये देखो अनचेक हो गया, क्या हो गया, अनचेक, समझ गए। तो मैंने चेक कर दिया, भाई मुझे तो काम है अभी, तो ये एस्केप हो गया। ये क्या कहलाती है बेटा, इनको बोलते हैं फंक्शन की। क्या कहलाती हैं ये भाई साहब, बहुत ज़रूरी की होती है, मगर ये कंप्यूटर का फंक्शन में काम में आती है, अभी आपके सिलेबस में नहीं, इनको बोलते हैं फंक्शन की।
Function
ये चौड़ी वाली को क्या बोलते हैं, इंटर। क्या बोलते हैं, इंटर।
enter
किसी चीज़ को परफॉर्म करने के लिए, अंदर जाने के लिए इंटर होती है, समझ गए ना। ये क्या होता है, बैक स्पेस।
back escape back
क्या होता है ये, बैक स्पेस। इसका काम क्या होता है, जो चीज़ लिख चुके हो उसको डिलीट करना, जो चीज़ लिख चुके हो उसको डिलीट करना। तो अभी यहाँ पे तो अपन लिख है रही नहीं है, तो यहाँ पे डिलीट करना होगा तो क्या दबाओगे, बैक स्पेस। तो ये हो गया आपका पूरा, क्या पढ़ा दिया मैंने आपको, कीबोर्ड।
keyboard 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 के फ़ंक्शन
क्या पढ़ा दिया मैंने आपको, कीबोर्ड। तो मैंने पूरा कीबोर्ड आपको पढ़ा दिया, फंक्शन पढ़ा दिए। चलो भाई साहब आ जाओ माउस पे।
माउस
ओ जी, ये आ गया है माउस, कितना प्यारा सा माउस आपको दिख रहा है। देखो भाई साहब, माउस में लेफ्ट माउस बटन है, ये लेफ्ट वाला है, बोलिए हाँ, ये राइट वाला है, और सेंटर में कौन सी स्क्रॉल व्हील है, क्या है सेंट्रल में? स्क्रॉल, स्क्रॉल व्हील। समझ में आया ना, कोई दिक्कत? अब आपको मैंने बताया था राइट माउस का यूज़ क्या होता है, यहीं क्लिक करके देख लेते हैं। ये मैंने राइट माउस क्लिक किया, ओए मतलब अभी तो ड्रॉ मोड पे है, इसलिए मैं इसको स्केप दबाऊंगा, ये स्केप दबा दिया। अब क्लिक करो, क्योंकि अभी जब तक स्केप नहीं दबा था तब तक ये ड्रॉ मोड पे था, और जैसे ही स्केप दबाया अनचेक हो गया, हो गया अनचेक।
हाँ।
अब देखो राइट क्लिक करूंगा, ये देखो इतने सारे ऑप्शन आ गए। तो राइट क्लिक क्या देता है? ऑप्शंस देता है। क्या देता है?
Option.
तो भाई साहब राइट क्लिक क्या देता है? Click to view menu, click to view, जो भी मीनूज है, जो भी ऑप्शंस है उनको क्लिक शो करने के लिए राइट क्लिक किया जाता है।
Menus.
ओके, एंड लेफ्ट क्लिक किसके लिए किया जाता है? सेलेक्ट करने के लिए। लेफ्ट किस किसके लिए किया जाता है?
Select selected.
Select करने के लिए, मतलब डिसीजन लेने के लिए। समझ गए ना, क्लियर हो गया। अगर आप लेफ्ट क्लिक को करके क्लिक करोगे, समझ गए ना, तो सेलेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा?
Select.
Select हो जाएगा। क्लियर हुआ। और क्या होता है लेफ्ट क्लिक का काम? अगर आप यहाँ पे जाओगे तो आप इसको पकड़ के ड्रैग भी कर सकते हो।
Over
क्या कर सकते हो?
drag.
Drag. अगर आप राइट क्लिक करके देखो, मैं राइट क्लिक करके ड्रैग कर रहा हूँ, देखो मेरा हाथ किस पे, राइट पे है, ये राइट क्लिक करके आप ड्रैग करोगे ड्रैग नहीं होगा, इधर भी करो ड्रैग, ड्रैग नहीं होगा।
Right.
ऑप्शन ओपन हो रहा हो रहा है कि नहीं हो रहा है? क्या हो रहा है? ऑप्शन। बट आप लेफ्ट क्लिक करके ड्रैग करो, ये देखो ड्रैग हो रहा है कि नहीं हो रहा है? हो रहा ना ड्रैग। तो इससे क्या करता है, इसको ड्रैग करने के लिए भी इसका काम किया जाता है। किया जाता कि नहीं किया जाता? Hold down to drag selected item, hold down to drag selected item.
Item.
अब भैया स्क्रॉल व्हील का काम क्या है?
Dynamic
dynamic zoom भी करता है। जूम कैसे करता है? देखो कंट्रोल दबाओ और कंट्रोल दबा के अगर छोटा करोगे, पीछे करोगे तो छोटा होगा, आगे करोगे तो क्या हो जाएगा?
बड़ा।
बड़ा हो जाएगा, ठीक है ना। तो आपने ये देखो मैंने आगे पीछे करके बड़ा छोटा कर दिया, तो भाई काम का तो कर लो, ये लो जी मेरे काम का आ गया। तो डायनेमिक जूम इन और जूम आउट, मतलब जूम इन मतलब बड़ा करना और जूम आउट मतलब छोटा करना। बोलो समझ में आया कि नहीं आया? तो जूम इन और जूम आउट कर सकते हैं। एक सेकंड बच्चों। ओके, सो स्क्रॉल व्हील की बात कर रहे थे हम गाइज, तो क्या करते हैं, डायनेमिक जूम इन आउट करते हैं। Click on hold wheel to pan. अच्छा आप जो है अगर इस व्हील को दबा दो, आ, दबा दो, अगर इसको ऊपर नीचे करो, ओके, क्लिक एंड होल्ड, तो भी ये मूव करेगा, ठीक है ना। और अगर आप इसको देखिए, इसको मेरे को अनचेक करना पड़ेगा पहले। ओके यस, तो मैंने क्या किया है, ये मैंने सेंटर पे बटन दबा दिया है, मैंने सेंटर पे बटन दबा दिया है तो ये गोल कलर ऐसे आ गया, नीचे जा रहा मतलब ऐसे जा सकते हो, ऊपर जाना मतलब ऐसे जा सकते हो। ओके क्लियर हो गया, समझ में आया? तो जैसे ही मैंने दबाया आपके पास डबल, ये देखो सिंगल क्लिक करा मैंने तो ये एक बटन आएगा, ये ऊपर ले जाएगा ऑटोमेटिकली, और ये कहाँ ले जाएगा, नीचे ले जाएगा। आप एक बार फिर से एक्सपेरिमेंट करके देख लो इसको, है ना। लो दबाओ बटन, सेंटर वाला, सेंटर वाला भाई व्हील का, अरे दबाना है भाई, दबाना है बटन को, यस। अब आप ऊपर करिए माउस को, स्क्रॉल, ये देखिए ये ऊपर तो है ही है, हम्म, नहीं जा रहा है, क्या प्रॉब्लम है दिखाओ।
देखा ना, बहुत बड़ा है। ओके यस, मूव होने लगा और ये नीचे। ओके ठीक है, चलो इसको हटा दिया मैंने। अब आगे बात करते हैं। तो माउस के बटन्स की बात हो रही थी। There are two types, three types of button in the mouse, left button, right button and scroll button. Clear हो गया? चलिए, write the dos and don'ts in computer lab for the student. इस टूज में डूज मतलब क्या करना चाहिए और डोंट्स मतलब क्या नहीं करना चाहिए। डोंट्स मतलब नहीं करना, do nots. तो they are following the rules of the computer lab. Okay, computer lab के आपको रूल्स को मानना चाहिए। Do not touch any optical wire, any electric wire, किसी वायर को टच मत करो। Shut down the computer through proper channel, मतलब कंप्यूटर को ऐसे ही शट डाउन करो कि जो वाकई उसका नियम है, जो उसका लीगल रूल है। ये नहीं कि आपने स्विच से सीधे बंद कर दिया तो पूरा का पूरा सप्लाई एकदम से बंद हो जाएगा, कंप्यूटर के अंदर के प्रोग्राम बंद नहीं हुए होंगे तो क्या हो जाएगा, दिक्कत हो जाएगी, है ना। कंप्यूटर को मतलब बंद करना है तो प्रॉपरली बंद करना है, क्लियर है ना। जैसे आप पढ़ाई करना बंद करते हो तो अपनी किताबों को बैग में रखते हो कि नहीं रखते हो? बैग में रखते हो, फिर जा कर के बेड में सोते हो। या ऐसा तो नहीं होता ना कि आप पढ़ाई कर रहे होते हो और कुर्सी के ऊपर आपके ऊपर ला के वहीं से गद्दा पटक दिया जाता है और आप वहीं पे सो जाओ, ऐसा तो नहीं होता है ना। या आपको सोते से जगाना तो ऐसा तो नहीं होता कि कोई आपके ऊपर एक बाल्टी पानी ला के डाल दे। धीरे से प्यार से पहले आपको भाई उठाते हैं, फिर उसके बाद। तो ऐसे ही कंप्यूटर में साथ भी होता है कि कंप्यूटर को जब आप बंद करो तो प्रॉपरली उसको बंद करो। Use of computer after the permission of teacher, अपने टीचर से परमिशन ले लो, उसके बाद ही कंप्यूटर को यूज़ करो। क्लियर हुआ? डन। और write write down the feature of computer. Computer के feature, computer is also a machine, it work very fast, it does not make any mistake, it never get tired, ये कभी थकता नहीं है, ओके, क्योंकि ये इलेक्ट्रिक मशीन है। इसकी बात करते हैं स्ट्रेंथ इसकी, तो स्ट्रेंथ क्या है, इसकी स्पीड है, एक्यूरेसी है, रिलायबिल रिलायबिलिटी मतलब भरोसा, रिलायबिलिटी मतलब भरोसा, आप इस पे भरोसा कर सकते हो। जैसे आप देखो मैं अपने सिस्टम पे कितना ज़्यादा भरोसा करता हूँ, है ना, मैं अपने सिस्टम पे बहुत भरोसा करता हूँ, ये मेरे दोस्त के जैसे। एक्यूरेसी बिल्कुल सही बताता है। हाई स्टोरेज कैपेसिटी, मेरे कंप्यूटर में बहुत सारा डेटा है, बहुत सारे स्टोर करता है। और वर्सेटैलिटी मतलब, वर्सेटैलिटी मतलब बहुत सारे टास्क करता है, बहुत सारे काम, बहुत सारे काम, समझ गए ना। जैसे आपके डैडी बहुत सारे काम करते हैं, आपके डैडी टीचिंग भी करते हैं, आपके डैडी गाना भी सुनाते हैं, आपके डैडी गेम्स भी खेलते हैं, खिलवाते हैं, यस और नो, काफ़ी सारे काम आते हैं ना आपके डैडी को। So he is versatile, he is versatile. ऐसे आपका कंप्यूटर भी बहुत सारे काम करता है। कंप्यूटर में आप वीडियो देखते हो ना, कंप्यूटर में आप गाने सुनते हो, कंप्यूटर में आप यूट्यूब चलाते हो, कंप्यूटर में आप पढ़ते हो, कंप्यूटर में आप गेम भी खेलते हो ना, तो इतने सारे काम करता है, इसको बोलते हैं वर्सेटाइल। और इसी का दूसरा नाम है मल्टीटास्किंग। क्या नाम है?
मल्टीटास्किंग। बट मल्टीटास्किंग में एक रूल हो जाता है कि एक ही टाइम पे बहुत सारे काम, एक ही टाइम पे बहुत सारे काम, उसको बोलते हैं मल्टीटास्किंग। जैसे हाँ बिल्कुल अभी कर रहा है अपना कंप्यूटर मल्टीटास्किंग। ये बताओ अभी अपने कंप्यूटर में कौन कौन से काम हो रहे हैं? नंबर वन मैं इस पर लिख रहा हूँ, बोलो यस और नो, मतलब ये राइट कर रहा है, क्या कर रहा है? दूसरा, इसके पीछे एक रिकॉर्डर चल रहा है, चल रहा है कि नहीं चल रहा है? जो आपका वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है, चल रहा है ना? इसमें साथ ही साथ एक वो लगा हुआ है, माइक लगा हुआ है, ये मेरी वॉइस को भी रिकॉर्ड कर रहा है, कर रहा है कि नहीं कर रहा है? साथ ही साथ इसने क्या ओपन कर रखा है, पीडीएफ ओपन कर रखा है, कर रखा कि नहीं कर रखा?
सारा काम कर रहा
और एक चीज़ और भाई साहब, इंटरनेट चल रहा है, देखो ध्यान से, ऊपर अपनी फाइल की किसमें खुली है? इंटरनेट में खुली है कि नहीं खुली है? ये देखिए बैक एंड व्हाट्सएप चल रहा है, चल रहा है ना? ये देखिए व्हाट्सएप पे इंटरनेट कनेक्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा है? तो मतलब इंटरनेट भी चल रहा है, सारे काम चल रहे हैं, कंप्यूटर की मेरी फाइल खुली हुई है, लिख भी रहा हूँ मैं, साउंड भी रिकॉर्ड हो रहा है, वीडियो भी रिकॉर्ड हो रहा है, इतने साथ एक सारे काम, इसको क्या बोलता हूँ मैं? मल्टीटास्किंग। क्या बोलता हूँ?
मल्टीटास्किंग।
मल्टीटास्किंग, एक ही समय में बहुत सारे काम। वीकनेस क्या है कंप्यूटर की? वीकनेस की बात करते हैं, lack of decision making power. Computer खुद से कोई डिसीजन नहीं ले सकता जब तक कि आप इसको बोलोगे नहीं, है ना? Lack of decision making power. और अच्छी बात है भाई, मैं तो इसको मानूंगा ये वीकनेस नहीं है। अगर कंप्यूटर खुद से डिसीजन हो जाए, लेने लगेगा, तो एक दिन ये खुद अपना मालिक बन जाएगा। समझ गए ना दिक्कत?
खुद अपना मालिक।
अरे हम लोग का मालिक बन जाएगा भाई, अगर कंप्यूटर खुद से डिसीजन लेने लगा तो पता चला कंप्यूटर खुद एक ऐसी मशीन बन जाएगी जो हम लोग को ऑर्डर देगी, फिर हम लोग का काम क्या बचेगा? बोलो यस और नो। तो मशीन मशीन जैसी अच्छी होनी चाहिए, समझ गए ना? हाँ, फिर इसके बाद क्या है, कंप्यूटर का जीरो आईक्यू है। कंप्यूटर का क्या है? ज़ीरो IQ.
ज़ीरो I.
Computer खुद का जीरो आईक्यू है, उसके अंदर कोई आईक्यू नहीं है, उसके अंदर कोई इंटेलिजेंसी नहीं है, जैसा हम बोलेंगे वैसा वो करेगा। क्लियर है ना? आई बात समझ में? तो ये है कंप्यूटर का इंट्रोडक्शन। तो दोस्तों आपको कैसा लगा ये हमारा लेक्चर, ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और बताइए। आपका समय देने के लिए धन्यवाद।